या हाय गाइस, अस्सलाम वालेकुम। तो आज मैंने सोचा कि काफ़ी दिन से मैं नोट कर रही हूँ और सोच भी रही हूँ कि ये वीडियो मैं बनाऊँ और मैं यूट्यूब वगैरह पर, टिकटॉक पर हर जगह देख रही हूँ कितनी ज़्यादा जो है वो ट्रेंडिंग पे चल रही है डॉक्टर इकरा कंवल sistrology की। और आप लोग तो अच्छी तरीके से जानते होंगे और वाकिफ़ होंगे उनकी वीडियोस, उनकी मीम्स और उनकी जो अभी शादी हुई है उससे। तो यार मेरे कहने का मकसद ये है कि क्यों आप लोग किसी को इतना ज़्यादा कंट्रोवर्सी में लेते हो और इतना ज़्यादा उन पे बातें करते हो, जैसे कि इकरा कंवल पे हो रही है। पहले जब ऐमन मुनीब की शादी हुई थी उस वक्त भी बहुत ज़्यादा लोगों ने जो है उनके जो फंक्शंस थे, उनके इवेंट्स थे और उनके फ़ैशन के सारी चीज़ों पे डांस और एवरीथिंग सब पे बहुत बातें बनाई थी। ठीक है, इनडायरेक्टली लोग अपने व्यूज़ भी ले रहे होते हैं। तो खैर, इकरा कंवल की शादी हुई, उनके जितने भी फंक्शंस हुए, उनकी बहनों के चैनल, उनके मम्मा बाबा के चैनल या उनके चैनल, या वो अपनी चीज़ें सबके साथ जो है वो शेयर करती हैं, क्योंकि आपको पता है उनकी सोशल लाइफ है ना, तो वो सोशल लाइफ है तो वो सब कुछ शेयर करेंगी। हर कोई करता है, कौन नहीं करता। जितने जितने भी बड़े टिकटॉकर्स या व्लॉगर्स हैं वो शेयर करते हैं। बट इकरा कंवल ने अपने एक एक इवेंट्स को, एक एक पॉइंट्स को, इवन ये के पॉलर जाते हुए सब कुछ उन्होंने आप लोगों के साथ शेयर किया, मतलब अपनी ऑडियंस के साथ शेयर किया जिन्हों जिसे उन्होंने अपनी फैमिली बनाया हुआ है। जैसे तो देखें, जो जैसा कर रहा है उसे करने दें। क्यों उसको इतना ज़्यादा आप लोग कंट्रोवर्सी करते हैं या फिर उनको कितना ज़्यादा टाउंट करते हैं, ऐसा क्यों कर रही हैं, वैसा क्यों कर रही हैं, इन्होंने ऐसे किया वैसे किया, डॉलर छाप रही हैं, ये करी वो करी। तो भाई पहली बात तो उन्होंने यूट्यूब चैनल बनाया क्यों है? इसीलिए बनाया है ना ताकि वो अपनी चीज़ आप लोगों के साथ शेयर कर सके। और उनके पास एक अच्छा मौका था कि वो उनका एक इवेंट था जिससे वो आप लोगों के साथ शेयर करना चाह रहे हैं, तो उन्होंने किया। लेकिन आप ऐसी अवाम हो जो किसी को ना खुश रहने देते हो, ना किसी की खुशी में खुश रहते हो। ठीक है, देखिए आपके मना करने से या आपके टॉन्ट करने से या आपकी इतनी बातें बनाने से उन पर कोई फ़र्क नहीं पड़ने वाला। ना ये कि वो अपनी वीडियोस बनाना छोड़ देंगी, ना ये कि वो आप लोगों के साथ जो चीज़ें शेयर करी वो नहीं करेंगी। नहीं भाई, ऐसा नहीं होता। आप लोग क्यों अपने अल्फाज को ज़ाया कर रहे हो, क्यों अपनी बातों को ज़ाया कर रहे हो? कुछ नहीं होता। ठीक है, अगर वो अपने इवेंट्स को या अपनी चीज़ों को आप लोगों के साथ शेयर कर रही हैं, अगर आप खुश नहीं हो रहे हो ना, ना हो, खुश ना हो, बट एटलीस्ट उनके लिए बुरे बुरे अल्फाजात और बुरे बुरे बुरी जो है बातें ना करो, क्योंकि इससे उन्हें तो कोई फ़र्क नहीं पड़ने वाला। लेकिन आप उन पे बातें बना के क्या कर रहे हो? इनडायरेक्टली ख़ुद के व्यूज़ बढ़ा रहे हो, ख़ुद के लिए फ़ेम हासिल कर रहे हो उनके बारे में डिस्कशन करके। उन्हें किसी भी फ़ेम की ज़रूरत नहीं है, वो ऑलरेडी फेमस है। ठीक है, उनके पास इतनी ऑडियंस है कि वो एक छोटी सी वीडियो, एक छोटा सा शॉर्ट, एक छोटी सी क्लिप भी डाल देती है ना, उसमें लाखों की तादाद में उनके पास व्यूज़ आ जाते हैं। बट उनके बारे में जो बात कर रहे हैं वो क्यों कर रहे हैं, इसीलिए कर रहे हैं ना। देखें, वो मेरी कोई रिश्तेदार नहीं है, वो मेरी कोई जानने वाली नहीं है, बट मैं सिर्फ ये देख रही हूँ कि लोग किसी की खुशी में खुश तो रहते नहीं है, लेकिन किसी को खुश रहने भी नहीं देते। उन पे बातें बना बना के बना बना के उसको एक हाइप क्रिएट कर देते हैं, किस तरह उन पे जो है ना बातें हों। बहुत सारे ऐसे पॉडकास्ट पॉडकास्ट छोड़ दो, आ, मतलब कुछ ऐसे हैं जो बस ऐसी अपनी वीडियोस बनाते हैं, किसी भी एक यूट्यूबर, किसी भी एक टिकटॉकर या फिर किसी भी एक बंदे को लेकर जो वायरल हुआ हुआ हो या फिर जिनकी वीडियोस बहुत ज़्यादा हाइप पे जा रही होती हैं, बस उनको पकड़ लिया, उन उन पर डिस्कशन शुरू कर दी, उनके बारे में पॉइंट्स निकालने शुरू कर दिए। नहीं यार, ऐसा नहीं होता, ऐसा नहीं किया करो। अगर आप कर रहे हो तो आप अपने व्यूज़ ले रहे हो ना, अपनी फेम हासिल करना चाह रहे हो ना, उनको क्या फ़र्क पड़ता है। उन्हें तो और अच्छा उन्हें तो और अच्छा रिस्पॉन्स मिलना है ना कि चलो यार, जिस काम के लिए मैंने अपनी वीडियोस डाली थी कि मेरे व्यूवर्स बढ़ें, मेरे सब्सक्राइबर्स बढ़ें और मुझे व्यूज़ आएँ, मेरी वीडियोस को लाइक डिसलाइक जो भी किया जाए या मुझ पर बातें की जाए, वो तो हो रही हैं, ठीक है। इससे उन्हें फ़र्क नहीं पड़ा, इससे वो अपनी वीडियोस को डिलीट नहीं कर रही, इससे वो आगे अपनी वीडियोस नहीं डाल रही हैं, ऐसा नहीं है, ठीक है। और अगर उनकी फैमिलीज़ या वो सारी बहनें अपना टिकटॉक चला रही हैं, अपना यूट्यूब चैनल चला रही हैं, इससे आप लोगों को क्या क्या कोई मसला है, क्या है? मतलब आप उससे मिलते नहीं हो, ठीक है, आप बस देखते हो, लेकिन आपको देखना भी ज़रूरी है, उनसे आपको प्रॉब्लम भी है लेकिन आपको देखना भी ज़रूरी है। सिंपल सी बात यह है कि अगर आप नहीं देखना चाहते हो तो ना देखो, और अगर देख रहे हो तो खुश नहीं हो रहे ना, तो उन पर बातें भी ना करो। खुश होना है हो, नहीं होना है छोड़ दो, लोगों की ज़िंदगी में इंटरफेरेंस करना छोड़ दो। अगर हमारी आवाम दूसरों के मामलात में घुसना छोड़ दे, दूसरों के बारे में जो है वो डिस्कशन करना छोड़ दे, दूसरों के बारे में चुगलियाँ करना छोड़ देना, तो वैसी आधी आवाम जो है ना अच्छी कहलाएगी। बट ऐसी आवाम जैसे आप कर रहे हो दूसरों के बारे में बातें बना बना के, ऐसे नहीं होता। कितनी बुरी बुरी वीडियोस डली हुई हैं इन लोगों के बारे में, ये अच्छी बात तो नहीं है खैर, लेकिन अगर आप खुश नहीं हो ना तो उन लोगों को खुश रहने दो, क्योंकि आपकी ये सारी फजूल टॉपिक्स से उन्हें कोई फ़र्क नहीं पड़ने वाला। जो जैसा करता है करने दो ना, आप अपनी लाइफ देखो, अपनी ज़िंदगी देखो, अपने घर देखो, अपने बाल बच्चे देखो, अपना चैनल देखो, अपनी सोशल लाइफ देखो। ये दूसरों की सोशल लाइफ में घुस के इतनी बातें बनाने का क्या फ़ायदा। सिंपल ये कि अगर खुश रहना है रहो, नहीं रहना है तो दूसरों की लाइफ में जो खुशी है उससे बरकरार रहने दो, उस पर बातें ना करो। खुश नहीं होना चाहते हो ना हो, उनको ना देखना चाहते हो ना देखो, बट यार प्लीज़ और यूट्यूब खोलो, टिकटॉक खोलो, इकरा कंवल पे मेम्स बनी हुई हैं, इकरा कंवल पे वीडियोस डली हुई हैं, बस लोगों को पसंद नहीं है लेकिन गुफ्तगू उन्हीं के बारे में करना है।
उन्हीं के बारे में सारी डिस्कशन करनी है, उन्हें ही बुरा भला कहना है। वो उनकी चीज़ें अच्छी भी नहीं लग रही हैं, लेकिन उन पर बातें कर करके उन्हीं की तस्वीर, उन्हीं की वीडियो, उन्हीं की क्लिप्स डालना भी है। क्यों भाई? इनडायरेक्टली व्यूज़ लेना है ना, इनडायरेक्टली ख़ुद को भी फेम में लेना है ना। उन्हें तो ज़रूरत नहीं है, उन्हें तो ऑलरेडी मिल रही है और आप लोगों को ऐसा करने से और भी मिल रही है। तो खैर, मैं ये नहीं कह रही कि वो लोग बहुत अच्छा कर रही हैं या अच्छी हैं। मसला ये है वो लोग जैसा भी करें, आप तो उन जैसे ना बनो ना, आप कुछ अच्छा कर लो। वो डांस करिए तो आपको बुरा लग रहा है, आप चुगली कर रहे हो या आपको अच्छा लग रहा है? नहीं ना, तो छोड़ दो, दूसरों को खुश रहने तो अल्लाह ताला उन्हें देख रहा है, अल्लाह ताला आपको भी देख रहा है। अगर उनके नाच गाने अल्लाह ताला देख रहे हैं तो आपकी चुगलियाँ भी अल्लाह ताला देख रहे हैं, ठीक है। आपके ये लोगों के ऐब निकालना, लोगों के ऐब बताना दुनिया में सबके सामने, ये भी अल्लाह ताला देख रहे हैं, ठीक है। सो अगर उनके बारे में आपको बातें बनानी है तो ये देखो कि उन्हें भी अल्लाह देख रहा है, आपको भी अल्लाह देख रहा है, कोई फ़र्क नहीं रह जाता फिर। तो छोड़ो यार, दूसरों की ज़िंदगी में इंटरफेयर करना छोड़ो, लिव it, live it, छोड़ दो उन लोगों को, अपने काम से काम रखो। उन लोगों को कुछ नहीं मिलने वाला आपकी ऐसी वीडियोस से, ठीक है। बट इनडायरेक्टली आपको ज़रूर मिल रहा है ना फेम, व्यूज़, सो छोड़ दो, कोई फ़र्क नहीं पड़ता किसी को आपकी इन चीज़ों से भाई, कोई फ़र्क नहीं पड़ता उन लोगों को जिनको आप अपनी कंट्रोवर्सी का शिकार किए हुए हैं, कोई फ़र्क नहीं पड़ता उन लोगों को। बस इतना ही कहना था। मेरा दिमाग पक चुका था यूट्यूब टिकटॉक पे बार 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 इन लोगों की वीडियोस देखकर, मतलब उन लोगों की वीडियोस देखकर जो इन लोगों के बारे में बातें बना रहे हैं। यार कितनी शादियाँ हो जाती हैं ऐसी, कितनी ही शादियाँ हो जाती हैं, लेकिन इकरा कंवल लोगों को तो और ज़्यादा हाइप पे ले गए आप लोग। खैर छोड़ो, कोई फ़ायदा नहीं, कुछ नहीं मिलने वाला। जब आप लोगों को कुछ नहीं मिलने वाला पता है, क्यों कर रहे हो ऐसा? व्यूज़ चाहिए ना आप लोगों को, अपने अपनी क्रिएशन लाओ ना, क्यों उन लोगों को लेकर अपनी चैनल को ख़राब कर रहे हो? ठीक है, बस इतना ही कहना था। Thank you.